Class 9th, आज हम worksheet नंबर 74 सॉल्व करने वाले हैं और ये worksheet आपको 19 January 2021 के लिए दी गई है। जैसे कि आपको पता है, सामाजिक विज्ञान में आपकी पुनरावृत्ति यानी कि रिवीजन चल रही है। भूगोल की हम रिवीजन कर रहे हैं। हमारे पाठ का नाम है भारत का भौतिक स्वरूप, आपका भूगोल का पाठ नंबर 2 है। इसकी हम पुनरावृत्ति में आज शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन यानी कि लघु प्रश्न देखने वाले हैं। तो पहले मैं सारे प्रश्नों को आपको दिखाऊंगी, उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। देखिए, जो पहला प्रश्न है ये आपका एक फिल इन the blanks की तरह का क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन आपका एक एमसीक्यू क्वेश्चन है जिसमें आपको चार ऑप्शन दिए हैं, एक आपको सेलेक्ट करना है। तीसरा क्वेश्चन 1 मार्क का जो क्वेश्चन वन लाइनर क्वेश्चन है। चौथा आपका एक फिलअप क्वेश्चन है। इसके बाद अगर हम आगे देखेंगे तो पांचवा क्वेश्चन भी आपका क्या है, सही गलत है यानी राइट और रॉन्ग है। सिक्स्थ क्वेश्चन में आपको एक पैसेज दिया हुआ है यानी जिसे आप गद्यांश कहते हैं, इसको हम स्रोत आधारित प्रश्न उत्तर भी कहते हैं। आपको जो भी प्रश्न पूछा जाए इन चार लाइन में जो भी लिखा है इसी के आधार पर आपको उत्तर देना होता है, अपनी नॉलेज से उत्तर नहीं देना होता है। यही मतलब होता है स्रोत आधारित प्रश्न का। इसके चार प्रश्नों को हल करने के बाद हम 7, 8, 9, 10 इन प्रश्नों को देखेंगे, जहां पे आपको 2 मार्क के क्वेश्चंस दिए गए हैं, यानी 2 नंबर में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनका उत्तर एक लाइन से लेकर 3 लाइन या 4 लाइन तक आप लिख सकते हैं। तो चलिए हम उत्तर देखेंगे। उससे पहले कोविड के संदर्भ में आपके लिए ये संदेश है कि आपको मास्क पहनने पहनकर रखना है जब तक कोरोना ख़त्म नहीं हो जाता। अब हम उत्तर डिस्कस करने वाले हैं। पहला प्रश्न है, एक स्थलीय भाग जो तीन ओर से समुद्र से घिरा हो डैश कहलाता है। वैसा स्थल जहाँ पे तीन ओर समुद्र हो, मतलब कि कोई लैंड है, कोई स्थल है, भूभाग है जहाँ पे तीन तरफ अगर जमीन हो और एक तरफ पानी हो तो उसे हम क्या बोलते हैं। यहाँ पे वाटर हो, तीन तरफ लैंड हो तो उसे हम क्या बोलेंगे, तो हम उसे प्रायद्वीप कहते हैं। इसका एक सर्वोच्च उदाहरण भारत है। अगर आप भारत को देखेंगे तो भारत तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। दूसरे प्रश्न में बोला है भारत में हिमालय पर्वत का सर्वोच्च शिखर। भारत में हिमालय पर्वत का सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट है, इसका करेक्ट आंसर। तीसरे प्रश्न में बोला है पंजाब हिमालय किन दो नदियों के बीच स्थित है। तो अगर हम हिमालय रीजन को देखेंगे तो हमने इसे अलग-अलग भागों में बांटा हुआ है। तो सिंधु व सतलुज नदियों के बीच में, सिंधु और सतलुज नदियों के बीच में जो स्थल आता है उसको हम क्या बोलते हैं, पंजाब हिमालय। तो ये दो इंपॉर्टेंट नदियां हैं, सिंधु और सतलुज। चौथे प्रश्न में बोला है पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर। अब पहले पूर्वी घाट होता क्या है, देखिए जो हमारा भारत है, अगर आप इसके दक्षिणी छोर पे जाओगे यानी कि तमिलनाडु, कर्नाटक, ये आपका जो दक्षिण भाग है, यहाँ पे जो ये वाला रीजन है इसको हम पूर्वी घाट बोलते हैं। ये वाले रीजन को हम क्या बोलते हैं, पश्चिमी घाट बोलते हैं। तो पूर्वी घाट में भी कुछ हिमालय हैं, कुछ पर्वत श्रृंखलाएं हैं। उसमें सबसे ऊंचा जो शिखर है वो महेंद्रगिरी का है, जिसकी अगर आप ऊंचाई की बात करें तो 1500 किलोमीटर के लगभग है। महेंद्रगिरी इसका आंसर होगा।
उत्तरी मैदान में सर्वाधिक जलोढ़ मृदा पाई जाती है, तो ये सही या गलत आपको बताना था, तो ये सही होगा। उत्तरी मैदान क्या है? उत्तरी मैदान जो भारत का हमारा इधर कश्मीर से नीचे उत्तर प्रदेश, बिहार, ये वाला रीजन पड़ता है, इसे हम उत्तरी मैदान कहते हैं, जहाँ पे नदियाँ बह के आती हैं हिमालय से। आगे देख लेते हैं। अब आपको एक पैसेज दिया हुआ है, ठीक है, गद्यांश, उसको पहले पढ़ेंगे, उसके बाद प्रश्न उत्तर हम हल करेंगे। गद्यांश में बोला गया है महान हिमालय के आ, महान हिमालय के वलय की प्रकृति असम्मिलित है। हिमालय के इस भाग में क्रोड़ ग्रेनाइट से बना हुआ है। क्रोड़ का मतलब क्या होता है कि जो हिमालय का मेन आंतरिक भाग है वो किससे बना हुआ है? ग्रेनाइट से बना हुआ है। ये श्रृंखला हमेशा बर्फ़ से ढकी रहती है। जो हिमालय का मेन भाग है वहाँ पे इतना ज़्यादा टेम्परेचर कम होता है कि हमेशा बर्फ़ रहती है तथा इसे बहुत सी हिम नदियाँ का प्रवाह होता है। हिम नदियाँ मतलब जो नदी निकलती हैं वो ज़्यादातर हिमालय से निकलती हैं और फिर अलग अलग मैदानी क्षेत्रों में पहुँच जाती हैं। हिम नदी का दक्षिण में स्थित श्रृंखला सबसे अधिक असम और हिमाचल और निम्न हिमालय के नाम से भी जानी जाती है। इन श्रृंखलाओं का निर्माण मुख्यतः अत्यधिक संपीड़न और परिवर्तन से शैलों से हुआ है। संपीड़न और परिवर्तन का मतलब क्या होता है? जब दबाव पड़ता है चट्टानों पे, ठीक है, दबाव पड़ता है, निक्षेप, अपरदन, ये जो सारी प्रक्रिया होती है, इसी से मृदा का निर्माण होता है, इसी से परतों का निर्माण होता है, इसी से पर्वत शैली का निर्माण होता है। संपीड़न मतलब होता है जो दबाव से समुद्र में जाते हैं, कंकड़ टूटते हैं, बिखरते हैं, तो जो पर्वत निर्माण होता है वो ये एक प्रक्रिया है। इसके अलावा आपको बताया गया है धौलाधार एवं महाभारत श्रृंखलाएं भी महत्वपूर्ण हैं इस एरिया में। और इसी श्रृंखला में कश्मीर की घाटी, हिमाचल के कमांगू और कुल्लू की घाटियां हैं। इस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं? पहाड़ी नगरों के लिए जाना जाता है, यानी पहाड़ी नगरों के नाम से भी जाना जाता है। अब यहाँ पे आपको चार प्रश्न दिए गए हैं। हिमालय पर्वत का केंद्रीय भाग क्रोड़ किससे बना हुआ है? दूसरा, हिमाद्री के दक्षिण में स्थित पूर्व श्रृंखला कौन सी है और किन क्षेत्र को हम पहाड़ी क्षेत्र कहते हैं और संपीड़न क्या होता है या संपीड़न शैल क्या होते हैं। तो प्रश्न छः हमारा क्या है, दिए गए अनुच्छेद को पढ़कर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला है, हिमालय पर्वत का केंद्रीय भाग केंद्रीय भाग किससे बना हुआ है? तो हिमालय पर्वत का केंद्रीय भाग ग्रेनाइट ग्रेनाइट की चट्टानों से बना हुआ है। हिमाद्री के दक्षिण में स्थित पर्वत श्रृंखला कौन सी है? हिमाद्री के दक्षिण में स्थित पर्वत श्रृंखला सबसे अधिक असम है। यहाँ हिमाचल या निम्न हिमालय के नाम से जानी जाती है। तीसरे में बोला है किस क्षेत्र को पहाड़ी नगरों के नाम से जाना जाता है? पीर पंजाल श्रृंखला सबसे लंबी तथा सबसे महत्वपूर्ण श्रृंखला है। धौलाधर और महाभारत श्रृंखलाएं भी महत्वपूर्ण हैं। इसी श्रृंखला में कश्मीर की घाटी हिमालय की कांगला और कुल्लू घाटी स्थित हैं और इसी क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं, पहाड़ों के नगरों के नाम से जाना जाता है। मतलब यहाँ पे इतने ज़्यादा पहाड़ हैं। संपीड़न शैली क्या होती है? वह शैलें जो संपीड़न एवं कठोर होकर शैल परतों की रचना करती हैं उसे क्या बोलते हैं, संपीड़ित शैलें कहलाती हैं। तो ये आपके स्रोत आधारित प्रश्नों के उत्तर थे। आगे सातवें प्रश्न में बोला है, जो मैंने आपको बताया दो नंबर में पूछे जा सकते हैं, टू मार्क वाले क्वेश्चंस हैं ये। बरकान से आप क्या समझते हैं? पवन दिशा की अनुरूप दिशा में स्थानांतरित बालू का एक चापाकार टिब्बा जो पवन दिशा के नियत रखने पर बनता है और प्राय रेतीली मरुस्थलों में पाया जाता है। यानी कि आपने टीले या रेत के टीले के बारे में पढ़ा होगा छोटी क्लासों में, जिस ओर पवन चलती है अगर वो मरुस्थल एरिया है तो वहाँ पे रेत के इस तरीके से टीले बन जाते हैं, पहाड़नुमा आकृतियाँ बन जाती हैं और जब पवन की दिशा बदलती है तो इनका आकार भी बदल जाता है, तो इन्हीं को हम बरकान कहते हैं। उत्तरी मैदान सघन जनसंख्या वाले क्षेत्र क्यों हैं? भारत के जो उत्तरी मैदान हैं वहाँ पे जनसंख्या क्यों पाई जाती है, इसके बहुत कारण है। ये प्रश्न एक नंबर से लेकर चार नंबर वाले क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है। सिंधु गंगा का मैदान, जिसे उत्तरी मैदान क्षेत्र तथा उत्तर भारतीय नदी क्षेत्र भी कहा जाता है, एक विशाल उपजाऊ मैदान है। देखिए, किसी भी जगह पे जनसंख्या ज़्यादा होने का एक महत्वपूर्ण कारण होता है कि ज़मीन उपजाऊ है। उपजाऊ होगी तो वहाँ फसल ज़्यादा उत्पन्न होगी और वहाँ पे खाने के लिए अच्छी सुविधाएं होंगी। तो उत्तरी मैदान हमारा उपजाऊ है। दूसरा, इस क्षेत्र का यह नाम इसे सींचने वाली सिंधु तथा गंगा गंगा नामक दो नदियों के नाम पर पड़ा है। सिंधु और गंगा, ठीक है, जो नदी है वो इस इलाके से गुजरती हैं, इसलिए इसको उत्तरी मैदान कहते हैं। खेतों के लिए उपजाऊ मिट्टी होने के कारण इस इलाके में जनसंख्या का घनत्व बहुत अधिक है। और दूसरा क्या है उत्तरी मैदान में कि हिमालय से सुरक्षा भी होती है। हिमालय सुरक्षा करते हैं, ज़्यादा अधिक ठंडी होने से बचाते हैं और एक तरह से सुरक्षा कवच भी देते हैं, तो इसलिए जनसंख्या अधिक है हिमालय क्षेत्रों में या उत्तरी मैदानों में। प्रश्न नौ में बोला है हिमालय पर्वत का हमारे लिए क्या महत्व है। वही चीज़, हिमालय का सबसे बड़ा महत्व दक्षिण एशिया के क्षेत्र के लिए है। यहाँ की जलवायु के लिए एक नियंत्रक कारक के रूप में कार्य करता है। कैसे? हिमालय भारत के टेम्परेचर को सही रखने में मदद करता है। एक तो ये बहुत अधिक ठंडा नहीं होने देता है भारत के भूमि को, और दूसरा रक्षा भी करता है और टेम्परेचर को मेंटेन, बहुत गर्म और बहुत ठंडा नहीं होने देता है। जब हम उच्चावच की बात करते हैं, जलवायु तापमान, इस वाले चैप्टर में जब आपने पढ़ा होगा तो हिमालय के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। हिमालय की विशाल पर्वत श्रृंखलाएं साइबेरियाई शीतल वायु राशियों को रोककर भारतीय उपमहाद्वीप को जाड़ों में अधिक ठंडा होने से बचाती हैं। अगर हमारी ये हिमालय श्रृंखला नहीं होती तो हमारा जो भारत है ये सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंडा हो सकता था।
दसवें में आपसे बोला है हिमालय क्षेत्र और प्रायद्वीपीय पठार के उच्चावच लक्षणों में अंतर स्पष्ट कीजिए, क्या अंतर होगा। तो देखिए आप इसे टेबल नुमा आंसर दे सकते हैं, ठीक है। ये है हिमालय क्षेत्र और दूसरा है प्रायद्वीपीय पठार। हिमालय भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित है या फिर उत्तरी भाग भी कहे जाते हैं। प्रायद्वीपीय पठार भारत के दक्षिण भाग में स्थित हैं। यह बहुत ऊंची पर्वत या दीवार बनाता है और ये दक्षिण में विस्तृत रूप से फैला हुआ है। तो ये आपका कंप्लीट हो जाता है उत्तर नंबर 10। सो, यहाँ पे हमारी कंप्लीट होती है worksheet number 74 social study. Don't forget to like, share and subscribe our channel for not missing any upcoming videos.